Eyeway Yeh Hai Roshni Ka Karawan.
इस कार्यक्रम के प्रस्तुतकर्ता हैं score foundation और राजीव गांधी फाउंडेशन।
Eyeway ये है रोशनी, रोशनी, रोशनी का कारवां।
रोशनी जो करती है अंधेरे को दूर,
रोशनी जो लाती है दिल में नूर।
रोशनी जो दिखाती है रास्ता।
Eyeway ये है रोशनी का कारवां।
अ, ये क्या है?
अजी पाकिस्तान जा रहा हूं क्रिकेट वर्ल्ड कप देखने।
Cricket world cup?
जी हां, third blind cricket world cup तीन दिसंबर से सोलह दिसंबर दो हज़ार छह।
हाय कब? कौन कौन सी कंट्रीज शामिल हो रही हैं?
नौ के नौ जो क्रिकेट खेलती हैं सब जा रही हैं। अरे मोहतरमा आप कहां चली?
अपनी सीट बुक कराने।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Association for Cricket for the Blind in India, New Delhi. Call at two six four nine eight one double six.
जनाब, मिजाज गरामी।
हुजूर, आपकी इनायत करम मेहरबानी।
दोस्तों परेशान ना होइएगा, ये कोई दो अजनबी नहीं है जो आपके सामने हैं, ये आपके वही पुराने दोस्त हैं, यानी कि मैं सलीमा रज़ा।
और मैं अरशद इकबाल। सब कुछ जरा जरा सी फॉर्मल बातचीत करने का मन कर रहा था ना,
अब आप पूछेंगे कि वजह, भाई वजह कुछ भी नहीं है, यूं ही बस मुंह का मजा बदलने के लिए।
लेकिन ये तो आप भी जानते हैं कि हम दोनों के बीच, और हम दोनों ही क्या, हम और आप तमाम लोगों के बीच फॉर्मेलिटी चल ही नहीं सकती ना ज़्यादा देर तक। अरे साहब, पूरे पचास प्रोग्राम का बंधन है, इक्यावनवा हो रहा है। आप समझिए, आप समझने की कोशिश कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं?
अच्छा, और इस बंधन, इस सब के दौरान हमने और आपने मिलकर बड़े दिलचस्प, एंटरटेनिंग एंड इंफॉर्मेटिव इश्यूज पर बातचीत की है, है ना? बहुत कुछ समझा है, सीखा है इस रोशनी के कारवां में। किसी ने क्या खूब कहा है अरशद कि भगवान मुझे शक्ति दे कि जो चीज़ मैं बदल ना सकूं उसे बर्दाश्त कर लूं, और जो मैं बदल सकूं जो बदल सकूं उसे बदल दूं, और बुद्धि दे कि इन दोनों का फ़र्क भी समझ सकूं।
क्या बात है, कभी कभी आप इतनी भारी भरकम और इतनी जिंदगी की,
शुक्रिया शुक्रिया शुक्रिया, thank you.
मैं तो ये कह रहा था कि थोड़ी हल्का बोला कीजिए। <laughs> भाई आज के आ, हमारे पहले मेहमान से आ, मिलने का वक्त हो चुका है। आ, शेख मुजम्मिल हक आ, पंडवा वेस्ट बंगाल से हैं और हमें अपनी ज़िंदगी से जुड़े कुछ वाक़यात सुना रहे हैं। बचपन से ही विजुअली इम्पेयर्ड हैं। अब लाड प्यार कहिए या फिर ओवर प्रोटेक्शन के स्कूल जाने का मौका ही नहीं मिला इन्हें। लेकिन शेख मुजम्मिल कब मानने वाले थे हुँ? उन्होंने अपनी मेहनत से तालीम पाई और अब अपना बिजनेस खुद चलाते हैं। और आज बात कर रहे हैं george abraham से।
नमस्कार मुजम्मल भाई, आप हमारे स्टूडियो में आए। आप एक ट्रैवल एजेंसी चलाते हैं, तो इसके बारे में थोड़ा आप हमारे सुनने वालों को बताइए।
अच्छा, हम ट्रैवल का काम करते हैं ऐसा कि हमारा एक तो ऑफिस है पंडुआ में, तो इस ऑफिस में हम पैकेज टूर करवाता है all India basis. Samrat travels बोल के एक ट्रैवल एजेंट है, उनके साथ मिलके हम पैकेज टूर करवाता है। और भी हमारा बिजनेस है, एस टी डी बूथ भी है, कुरियर सर्विस भी है।
मुजम्मल भाई, आप दृष्टिहीन हैं और आप एक बिजनेस शुरू किया है, आप अपना मकान खुद बनाए हैं और आप अपने पूरे परिवार का सपोर्ट करते हैं। ये सब आप कैसे मैनेज करते हैं?
हम पहले एक एस टी डी बूथ किए थे, उसके बाद वही सम्राट ट्रैवल्स का मालिक आलोक दा वो हमका पास गए थे, तो उन लोग बोले कि आप सिर्फ एस टी डी बूथ लेकर बैठे हैं और कुछ कीजिए। तो हम बोले कि करने का तो इरादा है, तो वो लोग बोलते हैं तो हमारा साथ शुरू कीजिए और आप अकेला भी कर सकते, हमको साथ मिलके भी कर सकते। तो ऐसे ही शुरू हो गया। उसके बाद आस्ते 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 धीरे धीरे बहुत बड़ा हो गया। हम एक एप्लीकेशन किए हैं रेल के पास कि हमको रेल का बुकिंग, रेल टिकट, जैसे कि आदमी लोग ऐसे ही काउंटर में जाता है टिकट कटाने के लिए, लेकिन बहुत भीड़ पड़ता है, किसी किसी आदमी को ऐसा समय नहीं मिलता कि वहाँ जाके टिकट कटाए। तो वो लोग आते हैं हमारा पास कि आप ऐसा कीजिए कि हमारा टिकट आप कटा के लाइए तो हम आपको सर्विस चार्ज दे देंगे। लेकिन हम बोलता है ऐसे तो नहीं कर पाएंगे हम, तो इसलिए हम रेल के पास एक एप्लीकेशन किए हैं कि हमको एक ऑथराइज डीलरशिप दीजिए कि हम टिकट बुकिंग कर सके। तो वो है आपका उन्नीस सौ सतासी साल में हम एप्लीकेशन किए हैं, तो अभी तक कोई रिस्पांस नहीं मिला।
मुजम्मल भाई, आपकी आंखों का जो प्रॉब्लम है ये कब से है और प्रॉब्लम एक्चुअली क्या है?
माँ का मुंह से सुना है कि दो बरस जब उम्र था हमका, उसका पहले हमका रोशनी था, लेकिन दो बरस उम्र में हमका पॉक्स हुआ था। पॉक्स होने के बाद जब पॉक्स ठीक हो गया, उसके बाद हमारा रोशनी एकदम चल गया। तो फिर बहुत डॉक्टर दिखाया हमका पिताजी, तो उसने कह दिया कि इसका रोशनी कभी नहीं आएगा, ऐसे ही होगा, तो आप एक काम कीजिए, इसको बहुत सारी दूध पिलाता रहिए और आपका ग्रीन वेजिटेबल इसको खिलाता रहिए, बस यही है इनका इलाज। हमका लेफ्ट आई में जरा सा विजन आ गया, तो हम उस विजन लेकर हम चल सकता अकेला, साइकिल भी चला सकता, लेकिन फिर बीस साल उम्र से आस्ते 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 फिर गिरने लगा। अभी तो हमारा विजन एकदम है ही नहीं।
आपके परिवार में कौन कौन है और आपके पारिवारिक जीवन के बारे में थोड़ा बताएंगे?
पारिवारिक जीवन तो हमका ठीक ही है। हमारा जो बीवी है अभी, और बीवी हमको लाभ करके शादी किए हैं, एक बच्चा भी है और हम परिवार जीवन में बहुत सुखी है अभी। वो हमारा साथ रहता है, घर में खाना के टाइम खाना पकाता है। फिर ऑफिस का बारे में हम जब बोलते हैं कि हमारा साथ यहाँ चलो कि वहाँ चलो, कि ऑफिस में ज़रा हमका साथ बैठो, वो बैठता है। और कर्मचारी भी है, वो भी हमारा साथ काम करता है। लेकिन सब प्रयोजन में हमारा बीवी हमारा साथ रहते हैं।
जब आपके माता पिता को मालूम हुआ कि आपके आंखों का रोशनी जा रहा है तो उनका प्रतिक्रिया क्या रहा?
हमका ऊपर बहुत माया था उसका, लेकिन वो ऐसा एक माया था कि उसमें आगे बढ़ना नहीं देता। बहुत प्यार करता हमारा माता हमारा पिता, लेकिन ये एक अंधा प्यार है कि हमको आगे बढ़ना नहीं देता। जब हम नहीं आगे बढ़ता, हम जब भटक से निकल नहीं जाता, हम जब बाहर निकलता नहीं कि समाज को नहीं देखता, तो हम आगे नहीं बढ़ पाता। हम सोचे कि एक अंधा हो या लंगड़ा हो, जो भी हो, किसी का माथा दिमाग जब ठीक रहेगा तो वो विश्व जय कर लेगा। तो इसलिए हम बहुत समझाया माँ को, पिताजी को, को हमको कुछ करने दीजिए। हमारा एक तो जूता का दुकान था हमारा पिताजी का, तो हम दुकान में जाके कुछ करने चाहता है, पिताजी बोलता है नहीं छोड़ो, तुमको कुछ करना नहीं होगा। लेकिन हम बोलते हैं हम करेंगे, हम जरूर करेंगे, हम पारेंगे, हम सब कुछ कर पाएंगे। लेकिन वो लोग बोलते हैं नहीं तुम छोड़ो ना, तो हम तो है। तो हम बोलते हैं कि अब तो है अभी ठीक है, लेकिन सारा ज़िंदगी तो अब नहीं रहेंगे हमको साथ, तो हमको अकेला अकेला ही तो चलना होगा। तो फिर हमारा परफॉर्मेंस हम अकेला सामने धर सका, तब उसको विश्वास आया कि हाँ हम कुछ कर पाएंगे। ऐसे आस्ते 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 पढ़ाई लिखाई हम अपन का चेष्टा से सीखे हैं। अभी हमारा समाज में, हमारा आसपास इलाका में बहुत इज्जत करता कि हाँ एक अंधा आदमी सिर्फ भीख नहीं मांगता, किसी को भीख दे भी सकता है।
एक बात बताइए मुज़म्मिल भाई, आपने ज़िंदगी में काफ़ी कुछ किया है, अपना बिजनेस चलाया है, अपना मकान बनाया है, काफ़ी कुछ किया है। आप एक मिसाल हैं आपके परिवार के लिए और अपने समाज के लिए। तो ये सब इस मुकाम तक पहुंचने के लिए आपको प्रोत्साहन कहाँ से मिला?
हम क्लास नाइन में आपका हेलेन क्लार्क का लाइफ हम पढ़े हुए हैं कि उसने एकदम गूंगा भी था, देख नहीं सकता, तब भी वो विशाल एक एकदम जय किया है कि एक साहित्यिक बन गया। ये एक इंस्पिरेशन था हमका। और बहुत पहले से हमको मन में है कि हम कर पाएंगे, और उनका जीवनी पढ़ के हमका एकदम कंक्रीट हो गया कि हम कर पाएंगे, जरूर कर पाएंगे।
शुक्रिया जॉर्ज हक साहब से बातचीत करने का। और अब वक्त आ गया है कि आपको उन खबरों से बाखबर करूं जो हर रोज़ हमारी ज़िंदगी को एक बेहतर तस्वीर प्रदान कर रही हैं।
जी हाँ जनाब, रिहैबिलिटेशन काउंसिल ऑफ इंडिया यानी आर सी आई ने इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन यानी इसरो के साथ एक टाई अप किया है एजुसैट अपलिंकिंग स्टेशन और स्टूडियो स्थापित करने के लिए, और तकरीबन सौ R C I study centre Delhi में स्थापित स्टूडियो से वाया सैटेलाइट कनेक्ट कर दिए जाएंगे।
जी हाँ, students of special education, persons with disability, their parents and others will be able to avail free of cost informative lectures. तो ये तो फर्स्ट फेज़ की बात हुई। तीसरा फेज़ पूरा करते करते वो तमाम तीन हज़ार एन जी ओज़ भी इस प्रोजेक्ट से जोड़ दिए जाएंगे कि जो कि डिसेबिलिटी रिहैबिलिटेशन के साथ काम करते रहे हैं। नेशनल ओपन स्कूल को भी इस प्रोजेक्ट के दायरे में ले लिया जाएगा ताकि बच्चों को एजुकेशन के अलावा दूसरी स्किल्स भी सिखाई जा सकें।
जी हाँ दोस्तों, आप ये समझ सकते हैं कि इसके बाद उन्नति और प्रगति किस तेज रफ्तार से आगे बढ़ पाएगी।
बेशक। ये क्या है?
अजी पाकिस्तान जा रहा हूं क्रिकेट वर्ल्ड कप देखने।
Cricket world cup?
जी हाँ, third blind cricket world cup तीन दिसंबर से सोलह दिसंबर दो हज़ार छह।
हाय कब? कौन कौन सी कंट्रीज शामिल हो रही हैं?
नौ के नौ जो क्रिकेट खेलती हैं सब जा रही हैं। अरे मोहतरमा आप कहाँ चली?
अपनी सीट बुक कराने।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Association for Cricket for the Blind in India, New Delhi. Call at two six four nine eight one double six. हमारी कोशिश रही है दोस्तों कि ये हमारा रोशनी का कारवां आपको जानकारी, हौसला और हिम्मत देता रहे।
Yes, we have tried to make Roshni Ka Karwan informative, inspirational and empowering for you, the visually impaired, rehab professionals and to society in general.
इस प्रोग्राम में हम आप तक पहुंचाते रहे हैं कामयाब दृष्टिहीन पर्सनालिटीज के साथ interviews and positive news pieces
दृष्टिहीन लोगों की जिंदगी से जुड़े मसलों पर सलाह मशवरा देने की हमारी कोशिश बराबर रही है और बहुत सी खूबसूरत दिल को छू लेने वाली रचनाएं जो हमारे लिसनर्स के कलम से निकली हैं हम तक पहुंची।
और हमारे प्रोग्राम के जरिए दुनिया तक पहुंची कुछ सुरीले गीत, कुछ सुंदर संगीत फ्रॉम our blind listeners और टेक्नोलॉजी की कुछ ऐसी breakthroughs which empower blind people.
Score foundation में आपके लेटर्स, वॉइसमेल्स, ईमेल्स जो आपकी ज़ाती ज़िंदगी की झलक देते हैं हमें मिलते रहे हैं बराबर, और हम मुसलसल इस प्रयास में रहे हैं कि आपकी दुश्वारियों का हल आप तक पहुंचाएं।
और अब वक्त है आपकी बात सुनने का। इस प्रोग्राम के बारे में आपको क्या पसंद है और क्या नापसंद, क्या सुनना चाहेंगे आप हमारे अगले प्रोग्राम्स में।
For example, any new sections, आज के जो हम मौजूदा सेगमेंट्स हैं उनमें कुछ सुधार, कोई भी सेगमेंट्स जो आप ज़्यादा विस्तार से सुनना चाहें या हटा देना चाहें, और any new ideas for our upcoming programs.
दोस्तों, इसमें कोई शक नहीं कि information is power, information is light, information transforms life. बस हमें इतना बताइए जल्द अज जल्द कि आपके उत्थान के लिए हम किस तरह काम आ सकते हैं एडवाइस और इंफॉर्मेशन के द्वारा।
आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ ये नंबर याद करके डायल करना है। आप दिल्ली से अगर डायल कर रहे हैं तो हमारा नंबर है nine nine six eight three two nine three two nine. I repeat, nine nine six eight three two nine three two nine. अगर आप बाहर से हमें कॉल कर रहे हैं तो इसी नंबर के पहले एक ज़ीरो ज़रूर लगा दें। और हाँ, ये याद रखिए कि मंडे थ्रू फ्राइडे यानी कि सोमवार से लेकर शुक्रवार के हमारे वर्किंग डेज में हम मौजूद रहेंगे ग्यारह और चार के बीच में हर रोज़ आपकी फ़ोन कॉल्स रिसीव करने के लिए। बाय the way, हमारा ईमेल एड्रेस भी आप प्लीज़ याद रखिए, ये है radio at Eyeway dot O R G.
तो लीजिए, समय आ गया है कि कुछ ज़रूरी जानकारी हम आपको दे दें। हमारे एडवाइस सेगमेंट में डॉक्टर सुनीता दुबे हैं हमारे साथ, जो कि दिल्ली में doctor Shroff charity eye hospital में ग्लूकोमा एक्सपर्ट हैं।
जी हाँ, ग्लूकोमा को हिंदी में काला मोतिया या काला पानी भी कहते हैं। संसार में दृष्टिहीनता का ये बहुत बड़ा भारी कारण है। हर एक को इसका रिस्क हो सकता है, बच्चों से बूढ़ों तक।
ग्लूकोमा का कोई इलाज नहीं है, लेकिन सही समय से इलाज कराने से इस बीमारी को थामा जा सकता है और बची हुई नज़र को बचाया जा सकता है। गुनीत सेठी डॉक्टर सुनीता दुबे से एडवाइस ले रही हैं इसी सब्जेक्ट पर।
डॉक्टर सुनीता, सबसे पहले तो हमें ये बताएं कि ग्लोकोमा को अन्य किन नामों से जाना जाता है और इसमें आंखों के अंदर क्या बदलाव होता है।
आ, हिंदी में ग्लोकोमा को काला मोतिया या काला पानी के नाम से जाना जाता है। हमारी आंख दो हिस्सों में डिवाइडेड होती है, एक लेंस के आगे का हिस्सा और एक लेंस के पीछे के का हिस्सा। आंख के अंदर एक प्रकार का पानी होता है जो कि लगातार आंख में सर्कुलेट होता रहता है।
यह पानी आँख के टिश्यूज़ को नरिश करता है और आँख में एक पर्टिकुलर प्रेशर मेंटेन करता है। यह पानी आँख के पिछले हिस्से में बनता है और आगे के हिस्से की तरफ फ्लो होकर ड्रेनेज एरिया से आँख के बाहरी हिस्से में आ जाता है। अगर इस पानी का बहाव कहीं भी रुक जाए या धीमा हो जाए तो पानी का दबाव या प्रेशर बढ़ जाता है और इसका असर डायरेक्टली आँख की नर्व पे, जिसे कि ऑप्टिक नर्व कहते हैं, उस पर हो जाता है और प्रेशर की वजह से यह नस धीरे धीरे सूखने लगती है और आँख की रोशनी धीरे धीरे कम हो जाती है। और यदि इस प्रेशर को समय रहते कम नहीं किया गया तो अंधापन भी आ सकता है।
तो फिर डॉक्टर सुनीता, काला मोतिया के लक्षण क्या होते हैं?
काला मोतिया दो तरह के हो सकते हैं। एक तो क्रॉनिक फॉर्म, जिसमें आँख का प्रेशर धीरे धीरे करके बढ़ता है और पेशेंट को कोई सिम्टम्स या लक्षण नहीं होते। उसमें रोशनी पेरिफेरी से या साइड से कम होने लगती है और धीरे धीरे करके सेंटर या बीच तक आ जाती है। इस अवस्था में पेशेंट यदि सामने चल रहा है तो उसको बाजू की या साइड की चीज़, यदि वो ड्राइव कर रहा है, कार चला रहा है, तो उसे सिर्फ सामने का नज़र आएगा और आसपास के जो वाहन है वो नज़र नहीं आएंगे। या फिर वो सीधे चल रहा है तो उसको ज़मीन पे पड़ी हुई चीज़ें नहीं नज़र आएंगी। तो जब तक ये सिम्टम्स आते हैं तब तक काफ़ी नर्व नस में डैमेज हो चुका होता है। दूसरा एक फॉर्म होता है जिसमें कुछ लक्षण होते हैं जो कि एक्यूट फॉर्म है। उसमें जैसा कि मैंने बताया था कि आँख का ड्रेनेज एरिया एकदम से ब्लॉक हो जाता है तो उससे प्रेशर एकदम से बढ़ जाता है और एकदम से प्रेशर बढ़ने की वजह से आँख में दर्द हो सकता है, रोशनी कम हो सकती है, ब्लरिंग ऑफ विजन हो सकता है, रोशनी के आसपास गोले नज़र आ सकते हैं। तो ये सिम्टम्स होते हैं प्रेशर बढ़ने के।
तो फिर ये बताएं कि ग्लोकोमा किन लोगों को हो सकता है?
वो पेशेंट ज़्यादा रिस्क पे होते हैं जिनकी फैमिली में या परिवार में इमीडिएट रिलेटिव होते हैं, जैसे कि माता पिता, भाई बहन, चाचा मामा या फिर दादा दादी, नाना नानी। दूसरी कंडीशन ये है कि यदि किसी को बहुत ज़्यादा चश्मे का नंबर हो, प्लस में या माइनस में। दूसरा जो हमें शरीर में और तरह की बीमारियां जैसे कि डायबिटीज़ या ब्लड प्रेशर हो तो उन पेशेंट्स में भी काला मोतिया होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। कुछ दवाइयाँ जैसे कि स्टेरॉइड्स, जो कि बहुत ही कॉमनली प्रिस्क्राइब्ड सामान्यतः किसी भी एलर्जी के लिए, जैसे कि अस्थमा, तो ये दवाइयाँ काफ़ी रेगुलरली यूज़ में आती है। और स्टेरॉइड्स का लॉन्ग टर्म यूज़ या उसको हम ज़्यादा दिन तक यूज़ करें, महीने दो महीने या उससे ज़्यादा, तो वो आँख का प्रेशर बढ़ा सकते हैं। तो ये सारे पेशेंट्स ज़्यादा रिस्क पे होते हैं, इन्हें तुरंत डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए ये देखने के लिए कि काला मोतिया तो नहीं है।
डॉक्टर सुनीता, काला मोतिया से बचने के लिए क्या कोई सावधानियां बरतनी चाहिए?
जैसे कि मैंने कहा है कि ये हेरिडिटरी होता है, तो हेरिडिटरी को हम रोकते तो नहीं हैं, रोक तो नहीं सकते हैं, बट यदि हम इस बात के लिए अवेयर हैं, हमें यदि मालूम है कि हम ज़्यादा रिस्क पे हैं और हम अपना रेगुलर चेकअप कराते रहें तो इस बीमारी को काफ़ी हद तक आगे बढ़ने से रोका जा सकता है। जैसे कि हमने कहा है कि आँख की बनावट यदि सकरी है और यदि ड्रेनेज का जो रास्ता है वो सकरा है, तो एक लेज़र पद्धति के द्वारा उस रास्ते को ओपन किया जा सकता है या चौड़ा किया जा सकता है, तो उससे फिर प्रेशर बढ़ने के चांसेस बहुत ही कम हो जाते हैं। तीसरा ये कि बिना डॉक्टरी सलाह के दवाइयाँ अवॉइड करनी चाहिए। ये बीमारी अधिकतर ओल्ड एज में होती है, तो आँखों की रेगुलर जांच after forty years is a must. हर एक को, चाहे उन्हें कोई बीमारी के लक्षण दिखाई दें या नहीं दें, चालीस साल के बाद सबको आँख का रेगुलर चेकअप कराते रहना चाहिए।
ये तो रही बात बचाव की। डॉक्टर सुनीता, अगर किसी को ग्लूकोमा है तो क्या उसका ट्रीटमेंट किया जा सकता है?
इस बीमारी को जिस स्टेज पे उसी स्टेज पे रोका जा सकता है। हमारा मेन उद्देश्य है कि आँख के प्रेशर को कंट्रोल में रखना। इसका उपचार तीन प्रकार से संभव है। जो मेन इसका तरीका है प्रेशर को कंट्रोल करने का है वो है दवाइयों के द्वारा, दूसरा तरीका है लेज़र विधि के द्वारा, और तीसरा है ऑपरेशन या सर्जरी के द्वारा। सो, दवाइयाँ ही सबसे ज़्यादा commonly used mode of treatment है। आँख में डाल के दवाइयाँ हम इसको प्रेशर को कंट्रोल में कर सकते हैं। आजकल जो नई दवाइयाँ चली हैं वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है और सिर्फ एक या दो डोज से ही आँख के प्रेशर को कंट्रोल में किया जा सकता है और काफ़ी हद तक ऑपरेशन को टाला जा सकता है। लेज़र, जैसे मैंने कहा था कि आँख का रास्ता सकरा है तो हम उसे लेज़र के द्वारा ओपन कर सकते हैं, या आँख का रास्ता यदि चौड़ा भी है तो लेज़र के द्वारा हम ड्रेनेज एरिया को ओपन कर सकते हैं। तीसरा है operation. Eighty to ninety percent cases में सक्सेसफुल होता है, but ten to twenty percent cases में ये फेल भी हो सकता है। तो रेगुलर चेकअप इवन ऑपरेशन के बाद भी ज़रूरी है।
डॉक्टर सुनीता, जिन लोगों को ग्लूकोमा है उन्हें आप क्या सलाह देना चाहेंगी?
अपनी बीमारी को समझना एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है। दवाइयाँ जो कि आपको प्रिस्क्राइब की गई है उन्हें नियमित रूप से इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि उसका एक पर्टिकुलर टाइम ऑफ एक्शन होता है। यदि हमने हमें डॉक्टर ने सुबह शाम दवाइयाँ प्रिस्क्राइब की और हम सिर्फ सुबह डाल रहे हैं तो उसका जो एक्शन है वो ख़त्म हो जाएगा और आँख का प्रेशर बढ़ जाएगा। दूसरा ये है कि अपने जो संबंधी हैं उनकी आँख की जांच कराना, क्योंकि जैसे मैंने कहा था ये हेरिडिटरी बीमारी है। और यदि आपको किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी या कोई जानकारी हासिल करना है तो अपने डॉक्टर से सलाह कर सकते हैं।
हम ये जानना चाहेंगे कि चिकित्सा के क्षेत्र में ग्लूकोमा के इलाज के संबंधित क्या कोई नया ब्रेक थ्रू हुआ है?
ऐसा नया इलाज की खोज चल रही है जिससे कि सीधा दवाइयों का असर ऑप्टिक नर्व पे हो सके या ऑप्टिक नर्व को सीधा बचा सके, कि प्रेशर इंडिपेंडेंट फैक्टर्स की खोज जारी है जिसको कि न्यूरो प्रोटेक्शन कहते हैं। लेज़र से भी आजकल जो नई एक पद्धति आई है जिसको बोलते हैं सेलेक्टिव लेज़र ट्रेबेकुलोप्लास्टी, उससे हम नॉन फंक्शनल जो रास्ता है, ड्रेनेज एरिया है, उसको फंक्शनल कर सकते हैं। और ये लेज़र सिर्फ सेलेक्टिवली डैमेज्ड एरिया को ही टारगेट करती है, उसी का ही उपचार करती है और आसपास की जगह को कोई नुकसान नहीं पहुंचाती है।
एंड इस लेज़र की थेरेपी या उपचार के बाद दवाइयों की ज़रूरत भी कम हो जाती है। जीन्स जो कि रिस्पॉन्सिबल है ग्लोकोमा के लिए, यदि उनका रिप्लेसमेंट हो जाए तो उससे अच्छी तो कोई बात ही नहीं हो सकती। तो उस पर भी अभी काफ़ी रिसर्च हो रहा है कि भाई जीन रिप्लेसमेंट हो जाए।
हमारे समाज में ग्लोकोमा से संबंधित गलतफहमियां होंगी, इनके बारे में कुछ कहना चाहेंगी आप?
सच्चाई ये है कि कई पेशेंट हमारे पास भी आते हैं और उनका ये मानना होता है कि एक बार काला मोतिया हो गया तो ये ला इलाज है, मतलब इसका कोई इलाज हो नहीं सकता, पर ये सही नहीं है। In most of the cases, ninety percent of the cases, यदि प्रेशर कम कर दिया जाए ऑपरेशन के द्वारा या मेडिसिन्स के द्वारा तो पेशेंट अपनी नॉर्मल एक्टिविटी कर सकता है। कई बार उनको भ्रम हो जाता है कि काला मोतिया और सफ़ेद मोतिया एक ही तरह की बीमारियां हैं, हम पेशेंट डॉक्टर के पास अभी नहीं जाते, बाद में जब हमारी रोशनी कम हो जाएगी तब हम इसका ऑपरेशन करा लेंगे। सफ़ेद मोतिया में ये पॉसिबल है कि आप वेट भी कर सकते हैं क्योंकि ये रिवर्सिबल है, पर काला मोतिया जिस इसका जितना जल्दी इलाज हो जाए उतना ही बेहतर होगा। इसमें रोशनी पे बाद में असर होता है, इसीलिए तुरंत से तुरंत डॉक्टर की सलाह ली जाए तो बेटर है।
अगर आप हमसे संपर्क करना चाहते हैं तो double nine six eight three two nine three two nine पे हमें कॉल करें, और अगर आप दिल्ली से बाहर से कॉल कर रहे हैं तो जीरो लगाना न भूलें, यानी zero double nine six eight three two nine three two nine.
दोस्तों, हमें यकीन है कि इस बातचीत से आप सुनने वालों को बहुत फ़ायदा हुआ होगा। अगर आपकी कुछ और भी उलझने हों तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। पता हम अपने हर प्रोग्राम में शामिल करते हैं। और हाँ, हमें उम्मीद है कि पिछले प्रोग्राम में आपने हमारा नया नंबर सुन ही लिया होगा।
हाँ दोस्तों, और अब तकनीक की बात करते हैं, यानी टेक्नोलॉजी की। गूगल के बाद अब कई इंटरनेट कंपनीज विजुअली इंपेयर्ड लोगों के लिए नेट सर्फिंग को एक्सेसिबल बनाने की दिशा में काम कर रही हैं, जो कि एक बहुत ही खुशखबरी की बात है।
A O L will soon update its webmail to make it more friendly with screen reading softwares. दूसरी तरफ अपना नया होम पेज डिज़ाइन करने के समय याहू की भी कोशिश जारी है कि ब्लाइंड यूजर्स के लिए ये ज़्यादा फ्रेंडली हो सके।
अगर आप अपनी ज़िंदगी का हिस्सा इस प्रोग्राम को बनाना चाहते हैं तो एक मौका है, वो ये कि ये तमाम प्रोग्राम्स जो हमने पीछे किए हैं वो सीडी और कैसेट्स पे अवेलेबल हैं। अगर आप इन्हें हासिल करना चाहते हैं, इन्हें पाना चाहते हैं, तो आपको सिर्फ इतनी ज़हमत करनी पड़ेगी कि आप हमें हमारे एड्रेस पे लिखें ईमेल के ज़रिए, या फिर जिस तरह से भी आप राब्ता कायम करते हैं हमसे वैसे करें, और बाकी की जानकारी आपको मिल जाएगी।
स्टूडियो की घड़ी हमें फिर आंखें दिखा रही है। आपका शुक्रिया कि आपने रोशनी के कारवां में फिर से फिर से हमारा साथ दिया। अच्छा, तुम कुछ कहना चाहते हो दोस्तों से?
ज़रूर कहना चाहता हूं कि आपसे मिलकर बहुत जी खुश हुआ, आपसे मिलकर बहुत जी खुश हुआ, फिर मिलेंगे, अब इजाजत दीजिए। और बहुत ज़रूरी बात जो आपसे करनी है, भाई हम ये चाहते हैं कि आपका पार्टिसिपेशन, आपका सहयोग हमें हमेशा मिलता रहे। हम चाहेंगे कि आप अपनी समस्याएं, चाहे वो लीगल हों, मेडिकल हों, अधिकारों से संबंधित रखती हों, रोजगार या शिक्षा के बारे में हो, किसी भी तरह की समस्या जो ब्लाइंडनेस से संबंधित हो, तो double nine six eight three two nine three two nine पे हमें कॉल करें। और अगर आप दिल्ली से बाहर से कॉल कर रहे हैं तो जीरो लगाना न भूलें, यानी zero double nine six eight three two nine three two nine.
या हमारी ईमेल आईडी भी नोट कर लें, radio at eyeway E Y E W A Y eyeway dot O R G पर लिखें। और हाँ, हमारा पोस्टल एड्रेस ज़रूर नोट कर लें। ये है Eyeway radio programme, score foundation, P O box three nine zero three, New Delhi forty nine.
Eyeway Yeh Hai Roshni Ka Karawan. Eyeway
इस कार्यक्रम के प्रस्तुतकर्ता थे score foundation और राजीव गांधी फाउंडेशन।
ये है रोशनी, रोशनी, रोशनी का कारवां, रोशनी। Eyeway ये है।